असलाम लेकॉम, वेलकम टू लाइवली कुकिंग, आज हम बनाएंगे चोले या फिर जिसे चन्ने भी कहते हैं, यह वही चन्ने हैं जो के सुबह हम नाश्ते में पूरियों के साथ या पराठों के साथ बाजार से लेकर खाते हैं, इसके लिए सबसे पहले हमें अच्छी क्व चोटे वाले चन्ने बहुत ही जबरदस्त बनते हैं, इसको मैंने सिंप्ली धो कर इसको स्ट्रेंड करके चली में चली में से चांद कर इसके उपर मैंने वन टीस्पून बेकिंग सोडा लगाकर इसे मिक्स कर लिया है, और इसे अब हम एक प्रेशा कुकर में डालेंगे, न बस धो कर स्ट्रेंड करके इसके उपर बेकिंग सोडा लगाकर इसे हमने यूज करना है, इसमें अब हम प्यास डालेंगे, यहाँ पे दो अदद मीडियम साइस के मैं प्यास इसमें डाल रही हूँ, लेसन के जवे तीन से चार अदद हम इसमें डालेंगे, नमक मैं यहाँ हम पे इसमें वन टेबल स्पुन डाल रही हूँ, आप अपनी टेस्ट के साब से कम्याव ज्यादा कर सकती है, लदी पावडर हम इसमें डालेंगे, यहाँ नमक मैं तो दो धाउज किया है, वीडियो को शॉर्ट करने के लिए मैं सिर्फ एक एक चमच आपको दिՖारी सुर्ख मिश का पाउडर मैं यहां पे डेड़ चमच यूज़ करूंगी खाने का चमच अगर आपको कम पसंद हो तो आप कम भी यूज़ कर सकती है यह यखनी है याद रखें कि चिकन या बीफ के आपने फ्रेश यखनी लेनी है तीन लीटर मैं इसमें यह डालूंगी आपन तक्रीबन एक टेबल स्पून गरम मसाला डालेंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे प्रेशर कोक करेंगे प्रेशर कोक करने के लिए हमें तक्रीबन 30-40 मिनट चाहिए होते हैं लेकिन यह अगर आप इसे पतीले में पका रही हैं तो यह ज्यादा टाइम भी ले आपने एड़ करना है जो के आपने स्टार्ट में यखनी एड़ की थी तो वही यखनी आपने गरम करके एड़ करनी है ठंडी यखनी आपने इसमें एड़ नहीं करनी गरम की हुई यखनी आप इसमें एड़ करते जाएंगे और जब तक के चन्ने अच्छे से गलना जाएं आपने इसको कुक कर लेना है नॉर्मली प्रेशर कुकर में 40-50 मिंट लगते हैं और अगर आप ऐसे ही पतीले में इसे बनाना चाहें तो पतीले में तक्रीबन 2-3 घैंटे लगते हैं इसे कुक होने में चन्ने हमारे अच्छे से गल गए हैं अब हम इसके लिए तड़का त्यार करेंगे तड़के के लिए मैं रिकमंट करूंगी कि आप घी ही लें ऑईल के बजाए आप घी लें तक्रीबन एक कप मैं यहां पे घी गरम कर रही हूं इसमें मैं देगी लाल मिर्च जो कि कलर वाली किसे इसके भी कर सकती हैं अगर आपको कम मेर्चे पसंद हो अब हम इसमें सिट्रिक एसट शामल करेंगे यह थोड़ा से इसमें खटास लाता है जो कि बहुत ही अच्छा लगता है अगर यह अवैलिबल ना हो ताप इसमें खटाई पाउडर भी यूज़ कर सकती हैं थोड थोड़ा सा पानी एड़ कर सकती हैं लेकिन पांच मेंट से कम आपने इसको नहीं भूलना अब हम इसमें से थोड़ा सा ऑईल निकालेंगे आँच आप बंद कर दे तो ऑईल उपर आ जाएगा और ऑईल आप उपर से थोड़ा सा निकाल लें बात में इसे गानिशिंग के थोड़े से चन्ने तकरीबँ हम इसे निकाल लूँगी और इसे मैश करके इसी में वापस मैं एड़ करूंगी जो बाकी का तड़का रह गया था वह हम इसी में एड़ करेंगे छोलो में हमने वह तरका एड़ कर लिया है थोड़ा सा मैंने गार्निशिंग के लिए निकाल और बाकी का मैंने इसी के उपर डाल लिया है काली मिर्श का पाउडर फ्रेश ग्राउंड किया हुआ फ्रेश ताजा कोटा हुआ हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून यहां पर एक छोटी सी टिप है मैं इसमें बेकिंग सोडा एट करी हूँ जस्ट छुटकी बर आपने इसमें बेकिंग सोडा एट करना है इससे यह होगा के चन्ने आपके बहुत ही लजीज बनेगे और इसका इसकी जो ग्रेवी होगी वो गारी हो जाएगी अब हमने इसे प्रीबन 15-20 मिनट तक हमने इसे कुक करना है याद रखें कि मीठे सोडे से और बीच में जो आप चन्नो का इसका पेस्ट बनाकर इसमें यूज करती है तो इससे इसके ग्रेवी गाड़ी हो जाती है इसमें कोई अबले ओवे आलू नहीं डलते कोई दाल वगएरा इसमें आप नहीं डालेंगी और यह 15 मिट हो चुके हैं चन्ने हमारे रेडी हैं यह आप देख सकती है और इसका अच्छा खासा उपर आ गया है ग्रेवी की अच्छी से थिक हो गई है तो यह चोले हमारे रेडी हैं आप इसे सर्फ कीजिए पूरियों के साथ पराठों के साथ बह और मुझे फीड़बेक जरूर दीजे और अगर आपको कोई भी क्वेस्टन करना हो तो आप मुझे से कमन बॉक्स में पूछ सकती हैं थैंक यू फॉर वाचिंग अल्ला हाफेज